तो नमस्कार मेरे प्यारे लाडलों, क्या हाल चाल। I hope आप सब अच्छे होंगे और अपने board exam की तैयारी में लगे होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में आपको क्लास ट्वेल्थ के मैथ के जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं उसी को लेकर आया हूं। बिल्कुल एकदम सीरियस मैटर है यहाँ पे दोस्तों। कोई पिछला पेपर उठा लीजिए 2020 का, 2022 का, 2019 का, 18 का, 17 का, उनमें से जो लगातार क्वेश्चन आए हैं उन्हीं क्वेश्चन को यहाँ पे रखे हैं, हर साल जो आए हैं। तो सभी बच्चे इस वीडियो को पूरा देखेंगे, जो मैथ के स्टूडेंट हैं उनके लिए वीडियो है, ठीक है। वीडियो को शुरू करते हैं, पूरा स्किप नहीं करना है। और एक इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन ये है कि अगर आप इस तरीके से हैंड रिटन में 100 में 100 मैथ में, 100 में 100 मैथ में या फिर किसी सब्जेक्ट में 100 में 100 लाना चाहते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को छोड़कर, क्योंकि इसमें 70 का होता है, तो आप हमारे 5 साल के अनसॉल्व पेपर को लेना मत भूलिएगा। अगर एक सब्जेक्ट आपका इच्छा है कि आप और 4 सब्जेक्ट तैयार हैं, एक सब्जेक्ट लेना है तो 29 रुपए देना पड़ेगा। व्हाट्सएप पे मिलेगा, कहाँ मिलेगा? व्हाट्सएप पे पीडीएफ मिलेगा, कंप्लीट सातों सेट। एक सब्जेक्ट 29 रुपए में, पांचों सब्जेक्ट लेंगे तो 50 रुपए का डिस्काउंट हो जाएगा। एक साथ लेने पर 99 रुपए मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है, 99 रुपए में, याद रखना। बहुत ही कम फीस है। जिन बच्चों को लेना है, नीचे नंबर यहाँ पे दिया गया है 7992087382 से कांटेक्ट कर लें और board exam में धमाल मचाएं। सुपर हिट, आप मेरी गारंटी है। इस तरीके से आपको सारा सोल्यूशन मिल जाएगा अनसॉल्व पेपर का और एकदम धुआं धुआं करो board exam में जाके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए यहाँ पे वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बहुविकल्पी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। निम्नलिखित सभी खंडों को हल कीजिए। प्रश्नोत्तर पहले से स्टार्ट करते हैं। बहुविकल्पी प्रश्न पहले का क नंबर, ठीक है। देखो, यदि sine inverse one minus x minus two sine inverse x बराबर पाई बाई टू, तो x का मान ज्ञात करना है मेरे प्यारे बच्चों। किसका मान? x का मान निकालना है यहाँ पे। तो ध्यान देना, ये जो वैल्यू है मैं यहां पे लिखा हूं, देखो।
थोड़ा लिखने से क्या होता है, जल्दी हो जाता है, ठीक है। और यहां पे देखो दिया है इतना, मैंने क्वेश्चन उतार दिया। अब मैं क्या करूंगा, इस चीज को उस तरफ पक्षांतर कर दूंगा। जैसे ही ये पोर्शन उधर जाएगा ये लेफ्ट में ही बचा रहेगा। सबको समझ में आया है कि नहीं? ये लेफ्ट में बचा रहेगा, यहां pi by two pi by two minus, ये उस तरफ गया माइनस में। अब यहां पर एक फार्मूला लगने वाला है मेरे प्यारे बच्चों, यहां पे देखो ये फार्मूला है अपने पास, sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू। यहां से हम कास यहीं पर रखेंगे, ये उस तरफ ले जाएंगे तो ये हो जाएगा कास इनवर्स यक्स बराबर pi by two minus sine inverse x. बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है? मैंने कहा इसको यहीं पर रखेंगे, इसको उस तरफ पक्षांतर करेंगे, pi by two minus sine inverse x, ये यहां पे हमें वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है, इतने की वैल्यू ये। अब देखो, अब यहां पे साइन के स्थान पे क्या है, वन माइनस यक्स, ध्यान देना, जहां जहां यक्स है वहां पे वन माइनस यक्स कर दो, थोड़ा और इसे पतला में कर लेते, वन माइनस यक्स पतला नहीं, वन माइनस एक्स, ठीक है, बराबर pi by two minus sine inverse one minus x. तो मेरे प्यारे बच्चों ध्यान देना कि इसके स्थान पे pi by two minus sine inverse x one minus x के स्थान पे क्या लिख सकते हैं, cos inverse one minus x लिख सकते हैं। ये देखो ये लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहां पे देखो इसके स्थान पे कास इनवर्स ये लिख दिए, इसके स्थान पे ये लिख दिए हैं इस फार्मूले से निकाल के। अब देखो, अब यहां आगे का माजरा क्या है, हमें ना इसको यहां पे दो ना होता तो काम हो जाता, ध्यान समझना, अगर यहां पे दो ना होता तो मेरा काम बन जाता, एक्स का मान निकाल लेते। ये दो होने की वजह से मामला थोड़ा फंस रहा है, क्या हो रहा है, फंस रहा है। तो क्या किया, तो ध्यान देना मेरे प्यारे लाडलो, ये जो आप देख रहे हो ना ये वाली वैल्यू, ये मैंने y के बराबर मान लिया है, साइन इनवर्स x बराबर y, यहां से x की वैल्यू निकालोगे, ये साइन इनवर्स उस तरफ जाएगा तो हो जाएगा साइन y बराबर x।
ठीक है, ये उधर चला जाएगा, साइन वाई बराबर यक्स मिल जाएगा, साइन वाई बराबर यक्स, ठीक है, मिला कि नहीं मिला? साइन वाई बराबर यक्स मिल गया। तो जहां पर साइन इनवर्स यक्स है वहां पर क्या रख दोगे, minus two y is equal to cos inverse one minus x. ये देखो यहां पे लिखा हुआ है ना, यही चीज लिखा हुआ कि नहीं जो लिखे हैं। अब आगे देखो, आगे जरा समझिएगा मेरे प्यारे बच्चों, देखो यही चीज लिख लिए, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, अब ये जब कास इस तरफ आएगा तो कास इनवर्स है, ये इनवर्स हट जाएगा तो यहां हो जाएगा वन। पक्षांतर करने पर कास का जो घात माइनस वन है इधर आएगा प्लस वन हो जाएगा, और प्लस वन लिखा नहीं जाता, इस चीज को विशेष याद रखना, ओके। फिर देखो मेरे प्यारे बच्चों, फिर क्या हुआ है उसके बाद देखो, एक एक स्टेप समझो, एक एक स्टेप समझना आप सभी। फिर यहां पे देखिए, यहां पे एक फार्मूला लगा हुआ है, कौन सा फार्मूला? कास माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा। ये आपके चौथे चतुर्थांश एएसटीसी रूल का प्रयोग किया गया है। चौथे चतुर्थांश में एएसटीसी रूल का प्रयोग किया गया है। तो कास माइनस टू आई बराबर one minus x, cos minus two i इस सूत्र से माइनस गायब हो गया, ओके। अब देखो मेरे प्यारे बच्चों, अभी मैंने क्या माना था, साइन इनवर्स, ध्यान देना, ध्यान देना, अभी मैंने माना था ना साइन इनवर्स एक्स बराबर वाई, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, साइन वाई, ठीक है, एक्स के स्थान पे साइन वाई, ये देखो एक्स के स्थान पे मैंने क्या रख दिया, साइन वाई रख दिया। अब देखो यहां एक सूत्र होता है कास टू वाई बराबर कास टू थीटा बराबर आपने पढ़ा है one minus two sine square theta by two. अब चूंकि यहाँ वाई है तो वाई बाई टू हो जाएगा। देखो कास टू वाई बराबर one minus two sine square y बराबर वन माइनस साइन वाई। ये देखो पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये दोनों मेरे लाडलो कैंसिल हो जाएगा। बात क्लियर है? हाँ भाई साहब क्लियर है। जब ये कैंसिल हो गया ना तो अपने पास बचेगा minus two i sine square y और इधर माइनस साइन वाई, दोनों पक्षों में माइनस का गुणा करोगे ये भी प्लस हो जाएगा। उसके बाद plus two sine square y, ये पॉजिटिव है इस तरफ आएगा माइनस में, इधर जीरो बचेगा। यहां से टू साइन वाई कॉमन ले लो, टू साइन वाई कॉमन, और क्या बचेगा, सॉरी केवल साइन वाई कॉमन लिया है तो two sine y minus sine y निकल गया वन बचा।
अब यहाँ जब तब में दो कंडीशन लेंगे, जब तब में दो कंडीशन लेंगे, एक साइन वाई बराबर जीरो लिया तो साइन वाई बराबर जीरो एंड वाई बराबर जीरो मिल जाएगा, और यहाँ पे two sine y minus one बराबर, तो यहाँ से वाई की वैल्यू निकालोगे तो तीस अंश आ जाएगा, ठीक है, अथवा x की वैल्यू जीरो हो जाएगी, x बराबर एक बटे दो, जितनी y की आएगी उतनी ही x की हमें मिल जाएगी। बात क्लियर है कि नहीं? देखो अगर y की वैल्यू जीरो मिल रही है तो x की वैल्यू भी जीरो मिलेगी, y की वैल्यू एक बटे दो मिल रही है तो x की वैल्यू भी एक बटे दो मिलेगी। उसका रीजन क्या है जरा ध्यान देना, उसका रीजन यहाँ पे ये है, ठीक है, ये है। अभी देखो, अभी देखो वहां पे y की वैल्यू जीरो मिली थी तो यहाँ रख दो साइन जीरो, तो x की वैल्यू साइन जीरो अंश की वैल्यू जीरो हो जाएगी। ओके, फिर x बराबर साइन y के स्थान पे एक बटा दो, साइन कितने अंश की वैल्यू होती है तीस अंश, तीस अंश लिख सकते हो या फिर यहाँ पर भी एक बटा दो लिख सकते हो, कोई डाउट नहीं है। ओके, तो जितना x की होगी उतना ही y की हो जाएगी। यहाँ पे x बराबर जीरो, y बराबर जीरो, x बराबर एक बटा दो समीकरण को संतुष्ट नहीं करता, अतः x बराबर जीरो इसका आंसर है। ठीक है, ये संत ये जो है समीकरण को संतुष्ट नहीं करेगा क्योंकि x का मान यहाँ रखोगे तो ये पाई बाई टू के बराबर नहीं आएगा, एक बटा दो। ठीक है, इसलिए हम केवल जीरो रखेंगे तो ये पाई बाई टू के बराबर आ जाएगा, इसलिए हमारा जो मान है वो x बराबर जीरो इसका राइट मान है मेरे प्यारे बच्चों, याद रखना। सबको समझ में आ गया? चलिए मेरे प्यारे बच्चों ध्यान देना, अगला जो यहाँ पे क्वेश्चन है दूसरा, एक का ख, जरा ध्यान देना, एक का ख में integration of sine x d x. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये पहला फलन हो जाएगा और ये दूसरा फलन, अनिश्चित समाकलन है। ये कौन सा समाकलन? अनिश्चित समाकलन। यहाँ पे देखो मैंने क्वेश्चन उतारा है, ये पहला फलन और ये दूसरा फलन, तो पहला फलन यहाँ पे हो जाएगा, है ना। आपने सूत्र पढ़ा होगा समाकलन का, कौन सा सूत्र होता है? इंटीग्रेशन ऑफ फर्स्ट फलन इंटू सेकेंड फलन डीएक्स बराबर फर्स्ट फलन इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड फलन dx minus integration of d dx of first फलन इंटू इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड फलन डीएक्स एंड डीएक्स हो जाएगा।
बात क्लियर है? पहला इंटू दूसरा बराबर फर्स्ट सेकंड फलन का समाकलन minus integration of d d x of first फलन सेकंड फलन का समाकलन d x. Is that clear? तो यहाँ पर जो है फार्मूला यही होगा, यही हम यहाँ पे लगाएंगे। देखो पहला फलन ये हो गया, दूसरा फल, दूसरे फलन का समाकलन माइनस इंटीग्रेशन ऑफ छोटा कोष्टक डी डी एक्स ऑफ पहला फलन इंटीग्रेशन ऑफ दूसरा फलन, ठीक है, डी एक्स। उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा x उतार लेंगे, साइन एक्स का समाकलन करेंगे minus cos x minus d d x of x का अवकलन एक आ जाएगा और साइन एक्स का समाकलन माइनस कास और ये डी एक्स। बात क्लियर है? बात क्लियर है। उसके बाद ये उतारेंगे, यहाँ माइनस यहाँ हो जाएगा माइनस एक्स कास एक्स, ठीक है, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा यहाँ पे, एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। उसके बाद कास एक्स का समाकलन साइन एक्स और ये माइनस, तो साइन एक्स पहले लिख दिया और ये माइनस एक्स कॉस एक्स बाद में लिख दिया प्लस सी, ये हो गया हमारे इस डी की वैल्यू आ गई, यानी हमारा जो डी नंबर ऑप्शन है वो राइट होगा यहाँ पे। कौन सा डी नंबर ऑप्शन मेरे प्यारे बच्चे राइट हो जाएगा। चलिए मेरे राजा आ जाओ आगे, ध्यान देना पहले का ग नंबर, पहले की ग की अगर बात कर लें, है ना, फर्स्ट का ग, अवकलन समीकरण की कोटि। देखो एक होता है कोटि, एक होता है घात। जैसे हम यहाँ पे लिख दें d d x of y, ये टोटल घात होता है, ये यहाँ पे होता है घात, और जो y की घात होती है y की घात, इसको बोलते हैं कोटि। और रूल ये है इसमें अवकलन समीकरण में, जब कोटि घात पूछा जाता है तो जिसकी कोटि सबसे ज्यादा होती है उसी की हम घात लेते हैं। ध्यान देना, जिसकी कोटि सबसे ज्यादा होती है उसी की हम घात लेते हैं। जैसे इसमें देखो, इसकी कोटि एक है और इसकी, सॉरी ध्यान से फिर समझना, एक पॉइंट ये गलती हो गया कि जिसका अवकलन सबसे ज्यादा बार किया गया है, ठीक है, जिसका अवकलन सबसे ज्यादा बार किया होता है उसी को हम कोटि मानते हैं। जैसे यहां पे देखो, इसका अवकलन तीन बार है, इसका अवकलन दो बार है, तो इसकी कोटि तीन है और इसकी कोटि दो है। मैंने कहा जिसका अवकलन ज्यादा बार किया रहेगा उसी को हम कोटि मानेंगे और पूरे की घात जो होती है उसी को हम घात मानते हैं। तो यहाँ पर देखो ये तीन बार अवकलन किया गया है, इसलिए इसकी घात, इसकी कोटि तीन है और टोटल यहाँ पे ऐसे कोष्टक लगा के घात कुछ नहीं है तो एक है, तो इसकी कोटि तीन हो गई और घात एक। यहाँ पे देखो इसकी कोटि दो है और टोटल की घात दो है, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कहा जिसकी ज्यादा कोटि होगी उसी की घात भी लेते हैं। तो किसकी ज्यादा कोटि है? इसकी। इसकी कोटि कितनी है भाई साहब? इसकी कोटि है तीन और घात कितनी है? घात है एक। ठीक है, तो कोटि तीन है और घात एक है, कोटि तीन घात एक। बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है भाई साहब? आगे बढ़ेंगे। सी में देखो, सी में तो यहाँ देखो कोटि तीन घात एक, कोटि तीन, चूंकि केवल कोटि पूछा था मेरे राजा, इसलिए यहाँ पे हम तीन नंबर बोल दिए कि भाई साहब तीन यहाँ पे होगा इसका आंसर। बताओ सबको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? सबको समझ में आ गया कि नहीं आ गया भाई साहब? अगला क्वेश्चन जरा ध्यान से समझना, बहुत ही आसान प्रश्न है, ठीक है, और ये लगातार प्रश्न पूछे गए हैं। और कोर्स लेना मत भूलना आप सभी, कोर्स से जरूर ज्वाइन करना, बहुत ही कम अमाउंट है और मेरी गारंटी है कि मैथ में हंड्रेड में हंड्रेड मैं जो भी कंटेंट दूंगा, अगर आप उस पूरे कंटेंट को अच्छे तरीके से तैयार करते हैं, बिल्कुल हैंड रिटन में ऐसे मिलेगा, हाँ हमारे हाथों से लिखी हुई चीजें मिलेंगी, एक एक पॉइंट आप इधर उधर नहीं कर सकते उसमें, अच्छे समझ में आएगा। जैसे देखो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है, एकदम धमाकेदार होगा, समझ लीजिए पूरा जहर धुआं धुआं करके आओगे board exam में। पॉइंट वाली बात समझिएगा जरा, पॉइंट वाली बात थोड़ा यहाँ पे बेसिक समझा देते हैं आपको, बिना बेसिक के काम होने वाला नहीं है। ये है अपना आई, ये है अपना जे और ये है अपना के, ठीक है। अगर मेरे राजा आई का मल्टीप्लाई क्रॉस प्रोडक्ट, आई के बाद क्या रहा है जे, अगर मेरे राजा आई के आई क्रॉस जे की वैल्यू निकालोगे तो आई क्रॉस दो सदिशों का, दो इकाई सदिशों का गुणा करोगे, अगला वाला दिख रहा है तो ये हो जाएगा के कैप। लेकिन पॉइंट वाली बात ये है कि अगर इसी का डायरेक्शन बदल दे, सदिश गुणन में इसको पहले कर दोगे इसे बाद में, तो यहाँ पे चिन्ह भी बदल जाएगा। जैसे, जैसे हम लिखें जे पहले लिख दें, जे क्रॉस आई, ये बराबर हो जाएगा माइनस के कैप। बात समझ में आई? जे क्रॉस आई बराबर माइनस के कैप हो जाएगा। तो कहने का मतलब डायरेक्शन चेंज होने पर इसकी चिन्ह भी बदल जाती।
Is the <coughs> okay. अब जरा समझिए, ऐसे ही आई क्रॉस जे हो गया, अब जे क्रॉस के, जे क्रॉस के और जे क्रॉस के के बाद क्या मिल रहा है, आई, तो यहाँ लिख दो आई। लेकिन अगर इसका भी डायरेक्शन बदलोगे, जैसे देखो के पहले कर देते हैं के क्रॉस जे, और बराबर क्या हो जाएगा, माइनस आई। फिर आगे वाला देखो के क्रॉस आई, के और आई का मल्टीप्लाई करो, के के बाद क्या मिल रहा है, आई, ये साइकिल है ना, चक्र है, तो के के बाद क्या मिल रहा है, आई, तो के और आई का गुणा करोगे तो क्या मिलेगा, जे। अब इसी को अगर बदल दोगे मेरे राजा, आई पहले लिख दो क्रॉस प्रोडक्ट, के बाद में लिख दोगे तो हो जाएगा माइनस जे कैप, ठीक है। तो यहाँ पे आई क्रॉस जे की वैल्यू के कैप, देखो आई क्रॉस जे की वैल्यू देखो यहाँ पे कहाँ है, आई क्रॉस जे की वैल्यू क्या लिखोगे, के कैप, ठीक है। आई क्रॉस के की वैल्यू क्या लिखोगे, आई क्रॉस के की वैल्यू ध्यान देना, I I I I I cross K की वैल्यू माइनस जे यहाँ पे, ठीक है। अभी देखो हम लिख दें, अभी दिखा दे रहे हैं, आई क्रॉस जे की वैल्यू, आई क्रॉस के की वैल्यू, आई क्रॉस के की value minus J, I cross J की वैल्यू, आई क्रॉस जे की वैल्यू के कैप, जे क्रॉस के की वैल्यू, इसकी value J cross K, J cross K I हो जाएगा यहाँ पे, जे क्रॉस के, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो ये जो मैंने लिखा है, अब हम इरेज करते हैं, आगे बढ़ते हैं, जरा ध्यान देना। देखो अभी मैंने निकाल दिया था ना, इसी चक्र से निकाला था और मैंने इसका अपोजिट भी वैल्यू दे दिया, ओके। तो यहाँ पर देखो जे के बाद के, तो आई और dot product J, J cross K, J cross K के स्थान पे क्या लिखोगे, आई, ठीक है। यहाँ देखो ये आई पहले से है, डॉट प्रोडक्ट और जे क्रॉस के के आई हो गया, प्लस, ये प्लस है, प्लस लिख दिया, जे जे, ये जे, फिर डॉट प्रोडक्ट आ गया। फिर यहाँ देखो आई क्रॉस के, के के बाद आई आता है, लेकिन चूंकि डायरेक्शन बदला गया इसलिए आई क्रॉस के की वैल्यू माइनस जे हो जाएगा, तो ये प्लस और ये माइनस माइनस हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, ठीक है, minus J plus K cross I cross J बराबर के होता है। अब देखो I dot I की वैल्यू वन होती है, ठीक है, और प्लस यहाँ प्लस यहाँ minus, plus minus minus, J, J dot J की वैल्यू भी वन होती है और के डॉट के की वैल्यू भी वन होती है, तो ये और ये कैंसिल, कितना मिलेगा मेरे राजा, एक मिल जाएगा। तो जो ऑप्शन में एक वैल्यू दिख रहा है वही होगा इसका right answer, D number right answer है, ठीक है। हमें लगता है समझ में आ गया होगा सभी को।
आ जाओ मेरे राजा आगे, ध्यान देना, एक एक पॉइंट समझना, मैं बिल्कुल प्रूफ के साथ आया हूं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर कोई दिक्कत हो रही है तो फटाफट एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। सोल्यूशन ले लीजिएगा पेड कोर्स में, जिन बच्चों को लेना है seven nine nine two zero eight seven three eight two पर कांटेक्ट कर लेंगे। जो भी डाउट्स होगा यार फोन पर बात करके मेरे से डायरेक्ट आप कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ए बराबर मझले कोष्टक में ए कामा बी में द्विआधारी संक्रियाओं की संख्या है, द्विआधारी संक्रियाओं की संख्या है मेरे राजा। तो देखो द्विआधारी संक्रियाओं की संख्या है n के पावर n और होल टू द पावर टू, ठीक है, n के पावर n और होल टू द पावर टू, ये द्विआधारी संक्रियाओं की संख्या है मेरे राजा। अब देखो ये फार्मूला है, ठीक, ये फार्मूला है, इसी से हम निकाल लेंगे वैल्यू, इसी से हम वैल्यू निकालेंगे। अब देखो हमारे पास जो तत्व हैं वो दो हैं, तो n की वैल्यू कितनी है, दो, पहला दूसरा, समझ में आई बात। अब जहां पे n है वहां पे दो रख दो, यहाँ पे दो की पावर दो की पावर दो, तो दो दो की पावर चार और दो का गुणा चार बार सोलह आ जाएगा मेरे राजा। सबको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इसका नंबर बी ऑप्शन राइट है। देखो यहाँ सोलह आया है कि नहीं आया है, बी नंबर ऑप्शन राइट हुआ कि नहीं हुआ, बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है? चलो बहुत ज़्यादा चिल्लाने से काम नहीं बनेगा। अरे देखो कुछ लोग पढ़ाते हैं, बहुत आते हैं चिल्लाते हैं यूट्यूब पर, ये कर देंगे वो उखाड़ के फेंक देंगे, ऐसा कर देंगे वो ऐसा कर देंगे। अपन के अंदर ये नहीं है, साइलेंट बेस पे पढ़ना है आप सभी को, ठीक है। ज़्यादा तेज अगर सुनना चाहते हैं स्पीड बढ़ा दो सेटिंग में जाके, 1.5 कर दो नॉर्मल के बजाय। जो नॉर्मल में चल रहा है स्पीड बढ़ा के तेजी से देखो, टू एक्स पे देखो। लेकिन मेरा जो बेस है मैं इसी आराम से पढ़ाऊंगा, है ना। ये जो है जंग नहीं लड़ रहे हैं हम लोग, है ना। इसको जो है आराम से भरना है, एग्जाम में तेजी से लिखना है, ठीक है। जल्दी जल्दी अगर ज्यादा दिमाग लगाओगे ना तो भूल जाओगे बेटा, आराम से समझते हुए चलिए, ठीक है। चलिए ध्यान देना, निम्नलिखित सभी खंडों को हल कीजिए। देखो जितने भी खंड हैं पूरे हल करना है, है ना। पांच अगर होंगे, दूसरे क्वेश्चन में पांच होंगे, क ख ग घ अंगा करके, तो आपको पांचों करना है। यहाँ पे बाध्यता नहीं है कि दो में से कोई चार करो तीन करो, ऐसा कुछ नहीं है, सबको करना है, ठीक है। चलो मेरे राजा, तो दूसरे का क देख लेते हैं। देखो समुच्चय ए बराबर एक दो तीन से स्वयं तक सभी एकाएकी फलनों की संख्या ज्ञात करना है। एकाएकी फलनों की संख्या, ध्यान देना। देखो यहाँ पे जो तीन एलिमेंट हैं तो एन ए की वैल्यू कितनी है, तीन है। अतः ए से ए में एकाएकी फलनों की संख्या कितनी है, थ्री पी थ्री। तीन में से तीन का चयन करना है, ठीक है, तीन में से तीन का चयन करना है। तो तीन में से तीन का चयन करोगे तो यहाँ पे देखो मेरे राजा, यहाँ पे फार्मूला है, ये फार्मूला है एन पी आर, क्रमचय संचय आपने पढ़ा होगा, तो फैक्टोरियल एन बटे एन माइनस आर फैक्टोरियल, यही सूत्र यहाँ पे लगा दोगे तो फैक्टोरियल थ्री बटे three minus three factorial, factorial three का मतलब फैक्टोरियल थ्री, और थ्री में से थ्री घटाएंगे जीरो फैक्टोरियल हो जाएगा, and three factorial factorial zero के स्थान पे एक, और तीन को लिखेंगे खोलेंगे तीन गुणे दो गुणे एक, और तीन दूनी छः एक का छः, इसका क्या आ जाएगा मेरे राजा, छः आ जाएगा, याद रखना छः आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो सिक्स है। एकाएकी फलनों की संख्या कितनी है, छह है। बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है भाई साहब, कितनी है, छह है। आ जाओ मेरे राजा नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान देना। ए की वैल्यू दिया है, बहुत बढ़िया भाई साहब, आव्यूह का क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा एकदम बढ़िया से समझाएंगे आपको। वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल एकदम शेयर कर देना सभी बच्चे, अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करना मत भूलिए। जितने भी फ्रेंड सर्किल हैं अगल बगल है ना, मित्रों को जरूर बताइए कि आ गए हैं भाई साहब SKM study पर एक गुरुजी हैं और वो एकदम तहलका मचा दे रहे हैं इस बार। पीवाईक्यू सीरीज लेकर हाजिर हो गए हैं, ठीक है, और पीवाईक्यू सीरीज को हल कर रहे हैं। आप सभी बच्चे उनसे जुड़िए और board exam में हंड्रेड में हंड्रेड लाओ। ओके मेरे राजा, आगे बढ़ते हैं भाई साहब। देखो यहाँ पे ये है चार ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, कितने ऑप्शन, चार ऑप्शन। अभी हम लोग ऑप्शनल हल कर रहे हैं, है ना, ऑप्शनल ही चल रहा है और ये आपका आधा घंटा लगभग समय हो गया, ऑप्शनल ही चल रहा है। अच्छे से समझा रहे हैं ना, समय तो लगेगा ही। एग्जाम में आप अगर पहले से पढ़े रहोगे, जैसे ऑफलाइन क्लास में जो हमारे बच्चे हैं वो क्या है कि पहले मैं प्रैक्टिस करा रहा हूँ, ठीक है, जैसे क्लास टेंथ का अनसाल पे, पेपर का प्रैक्टिस करा रहा हूँ, क्लास ट्वेल्थ का अनसाल पेपर का प्रैक्टिस करा रहा हूँ। तो यही पेपर जब एक पेपर करा देता हूँ तो उसका टेस्ट लेता हूँ, और टेस्ट में जो पेपर आप एग्जाम में तीन घंटे में नहीं कर पाते, एक आध दो क्वेश्चन छूट जाता है, वही पेपर ऑफलाइन के स्टूडेंट एक घंटे में हल कर दे रहे हैं पूरा, समझ लो। सब बच्चे तो नहीं, लेकिन लगभग 20% बच्चे ऐसे हैं वो पूरा का पूरा क्वेश्चन केवल एक घंटे में हल कर दे रहे हैं। तो आप भी ऐसा कर सकते हो। पूरा वीडियो देखिए, वीडियो थोड़ा बड़ा होगा, देखो समय लगेगा, अच्छी चीजों में समय लगता है। अच्छा घर बनाओगे अच्छा टाइम लगेगा, अच्छी पढ़ाई करोगे अच्छा टाइम लगेगा। वैसे पूरा पेपर अच्छे से समझो, एनालिसिस करो। पाँच साल का अगर पेपर अच्छे से एनालिसिस कर लेते हो मेरे लाडलों, एकदम धुआं धुआं करके आओगे board exam में, याद रखना, ठीक है। चलो मेरे राजा, अब समझ लेते हैं इसको। ये क्वेश्चन है और यहाँ पे दिया है ए प्लस ए डैश बराबर आई, तो अल्फा का मान ज्ञात करो। देखो ए क्या है, ट्रांसपोज है। ए का ट्रांसपोज अगर ए डैश निकालोगे तो पंक्ति को क्या करोगे, स्तंभ में कर दोगे, ठीक है। पहले पंक्ति को पहले स्तंभ में और दूसरे पंक्ति को दूसरे स्तंभ में कर दोगे तो ए से ए डैश मिल जाएगा। परिवर्त आव्यूह जिसे हम बोलते हैं, इंग्लिश में ट्रांसपोज कहते हैं। I dash क्या है, ये देखो दो गुणे दो पंक्ति का आव्यूह है, तो जो आई की वैल्यू मिलेगी वन जीरो जीरो वन, ये आई की वैल्यू हमें मिल जाएगी मेरे राजा, ठीक है। अब देखो आगे यहाँ पे, ठीक, तो ए की वैल्यू ये है और ए डैश कैसे मिला, पहले पंक्ति को पहले स्तंभ में, इस दूसरे पंक्ति को दूसरे स्तंभ में लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद ए धन ए डैश बराबर आई, ए धन ए डैश बराबर आई, ए की वैल्यू यहाँ पे रख दिए प्लस ए डैश की वैल्यू यहाँ पे रख दिए और आई की वैल्यू आप जानते ही, अभी मैंने बताया इकाई आव्यूह है, यहाँ पे रख दिए, ठीक है। उसके बाद देखो मेरे राजा, इसको इसको जोड़ दो, कास अल्फा में कास अल्फा जोड़ोगे तो कास टू अल्फा आ जाएगा, minus sine alpha plus sine alpha, ये और ये कैंसिल हो जाएगा क्योंकि एक माइनस और एक प्लस कैंसिल होके क्या मिलेगा मेरे राजा, जीरो मिलेगा, ठीक है। साइन अल्फा पॉजिटिव है यहाँ, साइन अल्फा निगेटिव, तो ये प्लस और ये माइनस कैंसिल होके क्या मिलेगा, जीरो। कास अल्फा में कास अल्फा जोड़ोगे टू कास अल्फा, ठीक है, और बराबर वन जीरो जीरो वन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हम कंपैरिजन करेंगे, क्योंकि दोनों तरफ लेफ्ट में भी और राइट में भी।
समान आव्यूह है। समान आव्यूह का मतलब चेला क्या होता है? इस तरफ भी दो पंक्ति दो स्तंभ है, इस तरफ भी दो पंक्ति और दो स्तंभ है। तो ऐसे आव्यूह को हम लोग समान आव्यूह बोलते हैं, ठीक है। अब ऐसी स्थिति में इनके अवयव आपस में बराबर हो जाते हैं। पहले आव्यूह के पहले पंक्ति पहले स्तंभ का मान दूसरे आव्यूह के पहले पंक्ति पहले स्तंभ के अवयव के बराबर हो जाएगा। ये जीरो जीरो के बराबर हो जाएगा, कोई मतलब, ये जीरो जीरो के बराबर हो जाएगा, कोई मतलब नहीं, ये इसके बराबर हो जाएगा। तो टू कास अल्फा बराबर वन, देखो टू कास अल्फा बराबर वन, यहां से कास अल्फा की वैल्यू निकालोगे मेरे राजा, ध्यान देना, कास अल्फा की वैल्यू निकालोगे, देखो ध्यान समझना, एक एक पॉइंट आपको समझाएंगे। टू कॉस अल्फा बराबर इतना, कास अल्फा बराबर ये भाग में चला जाएगा तो एक बटा दो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ देखो, अब देखो ये कैसे आया, थोड़ा इसके बारे में समझ लो। यहाँ पे लिखा है कॉस अल्फा बराबर एक बटे दो, ठीक है। देखो यहाँ एक बटे दो है ना, तो ऐसे उंगली रखेंगे, क्या बोलेंगे, कास कास कितने अंश की वैल्यू एक बटा दो होती है, तो भाई साहब कास साठ अंश की वैल्यू एक बटा दो होती है। कास साठ अंश का मतलब पाई बाई थ्री, और दोनों तरफ का कास हट जाएगा, कटेगा नहीं, हटेगा तो अल्फा बराबर आ जाएगा पाई बाई थ्री, ठीक है। अल्फा की वैल्यू कितनी आएगी मेरी राजा, पाई बाई थ्री। यहां से भी निकालोगे तभी, क्योंकि दोनों आपस में क्या है, बराबर है। सबको समझ में आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान देना, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हम देखिए वीडियो बड़ा ना हो इसलिए यहीं पे वीडियो को ब्रेक करते हैं, और आप सभी से अनुरोध है कि कोर्स जरूर ज्वाइन करें। बहुत ही कम अमाउंट रखा गया है, केवल मैथ की लेना है, उनतीस रुपये में लेके चेक कर लो। और अनसॉल्व पेपर आप खरीदोगे वो भी पचास रुपये का मिलेगा, वो केवल पेपर मिलेगा। मैं सोल्यूशन दे रहा हूँ उनतीस रुपये में, ठीक है, मात्र उनतीस रुपये में आपको सोल्यूशन सहित दे रहा हूँ, ले लीजिए, पढ़िए, ठीक है। केवल अनसॉल्व पेपर से काम नहीं चलेगा, सोल्यूशन सहित मैं दे रहा हूँ, ले लीजिए। पांचों सब्जेक्ट लेंगे तो आपको मार्केट में अनसॉल्व क्यों लेंगे तो अढ़ाई सौ मिलेगा, सोल्यूशन सहित मेरे द्वारा लोगे तो निन्यानवे रुपये मिल जाएगा यार। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मैं दे रहा हूँ, याद रखना। अगले वीडियो में दूसरे प्रश्न से आऊंगा, आपको बताऊंगा। सही बच्चे तैयार रहे, चैनल को सही बच्चे सब्सक्राइब करके रख लें, ठीक है। कोई भी डाउट होगा नंबर यहाँ पे है, आप पूछ सकते हैं, और कोर्स लेना है तो भी पूछ सकते हैं, ठीक।